नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। निर्भया के दोषियों का क्या होगा? क्या 16 दिसंबर को उनको फांसी के सूली पर लटकाया जाएगा या सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन दाखिल करने के बाद ये टल जाएगा? अभी कुछ पता नहीं है, क्योंकि आ, आ, राष्ट्रपति के पास जो मर्सी पिटीशन पड़ी है अभी उस पर कोई फॉर्मल डिसीजन नहीं हुआ। गृह मंत्रालय और दिल्ली सरकार ने अपनी सिफारिश भेज दी थी उसे टर्न डाउन करने के लिए। बट इधर से जो हलचल है तिहाड़ जेल में, और वो हलचल जो है अब लखनऊ तक पहुंच गई है, क्योंकि अभी दो दिन पहले तक ये खबर थी कि किसी भी प्रदेश सरकार से इस बाबत संपर्क नहीं किया गया है या जेल प्रशासन से संपर्क नहीं किया गया है तिहाड़ की तरफ से। बट आज डीजी जेल जो उत्तर प्रदेश के आनंद कुमार हैं, उन्होंने इस बात की पुष्टि कर दी है कि तिहाड़ जेल प्रशासन ने आ, उनसे संपर्क किया है और दो जल्लादों के नाम मांगे हैं। तो यूपी के पास इस समय दो जल्लाद हैं, एक लखनऊ में और दूसरा मेरठ में। लखनऊ वाले जल्लाद की तबीयत खराब चल रही है, लिहाजा जो मेरठ का जल्लाद है Pawan Jallad, उसका नाम आ रहा है कि वो आ, इनको फांसी पे चढ़ाएगा। और Pawan Jallad ने इस बात की पुष्टि की है कि उसके पास टेलीफोन आ चुका है तैयार रहने के लिए। आनंद कुमार ने कहा है कि पाँच घंटे का समय हमने रखा है कि जब भी आप डिमांड करेंगे पाँच घंटे के अंदर हम जल्लाद भेज देंगे। पवन चूंकि बगल के शहर मेरठ में रहते हैं और स्वस्थ हैं, इसलिए उम्मीद ये है कि Pawan Jallad ही जो है उनको फांसी के तख्ते पे चढ़ाएंगे। तो हुआ क्या है कि पवन को आ, पवन का ये पुश्तैनी धंधा है। आ, इनके ग्रेट ग्रैंडफादर ग्रैंडफादर जो कल्लू जल्लाद के नाम से जाने जाते थे, और फिर इनके पिता आ, मम्मू जल्लाद के नाम से जाने जाते थे। सबसे अधिक उन्होंने बारह दोषियों को फांसी के फंदे पे चढ़ाया। लेकिन Pawan Jallad ने जो फांसी देने के बारे में सीखा जाना, कैसे फंदा बनाया जाता है, कैसे किया जाता है, वो कल्लू जल्लाद यानी कि अपने दादा से सीखा था। और वो ये बताते हैं कि आ, किस तरीके से उन्होंने, उनके दादा कल्लू जल्लाद ने दिल्ली के सेंट्रल जेल में रंगा बिला को फांसी दिया था और कल्लू ने ही इंदिरा गांधी के हत्यारों को भी फांसी की सज़ा दी थी। और उनके जो पिता हैं मम्मू सिंह, उन्होंने देश के विभिन्न जगहों पे बारह अपराधियों को फांसी दिया था और उनके पिता को फांसी का फंदा तैयार करने के लिए पूरे देश में जाने जाते थे। प्लेटफॉर्म तैयार करने, फंदा बनाने का गुर उसने अपने दादा से सीखा था। अब Pawan Jallad का कहना है कि आ, वो जैसे ही उनको बुलाया जाता है, ये तो कंफर्म किया जा चुका है कि आ, आप तैयार रहिए, लेकिन जैसे ही फाइनल कॉल आती है उसके लिए वो जाने को तैयार। साथ में वो अपनी राय भी रखते हैं कि आतंकवादी हों या इस तरह से महिलाओं के साथ अपराध करने वाले लोग हों, उन्हें फांसी दे करके संतुष्टि मिलेगी, ताकि ये मैसेज जा सके समाज में कि महिलाओं का किस तरीके से सम्मान किया जाता है। अब देखते हैं, देखिए एक तरफ निर्भया दोषियों का मसला जो है राष्ट्रपति के पास है और दूसरी तरफ जो अक्षय ठाकुर है वो एलेवेंथ आवर यानी कि फांसी के फंदे पे जाने से पहले जो है सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है रिव्यू पिटीशन को लेकर के।
उधर से मर्सी पिटीशन जैसे ही टर्न डाउन होगा वैसे ही अब ये है कि यदि कोई पिटीशन पेंडिंग है तो फिर फांसी के फंदे पर नहीं चढ़ाया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने उसके रिव्यू पिटीशन को जो अक्षय ठाकुर ने अपने वकील एपी सिंह के माध्यम से दाखिल किया, अभी एक्सेप्ट नहीं किया है, तो उसको वहाँ से भी वो टर्न डाउन हो सकता है, या जब तक एक्सेप्ट नहीं होता है उसका बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं है। तो ये दो डेट आ रही है, एक तो 16 दिसंबर 16 दिसंबर 2012 को निर्भया के साथ दिल्ली में ये रेप कांड हुआ था और जिसकी वजह से पूरे देश में हंगामा मच गया था। जिस तरीके से वो बर्बर कार्रवाई इन लोगों ने की थी, आ, उस लड़की के साथ गैंग रेप करने के अलावा इन्होंने जो व्यवहार किया था, बाद में उसकी 29 दिसंबर को मौत हो गई थी। उसे इलाज के लिए सिंगापुर भेजा गया था निर्भया को, वहीं पर उसकी मौत हुई थी। तो एक डेट 16 दिसंबर है, दूसरा जो है 29 दिसंबर है। और जेल प्रशासन तिहाड़ के जो जेल नंबर तीन है वहाँ पे जो है फांसी घर है और खुले में प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे इनको फांसी दी जानी है। तो एक बात और आ रही है कि अभी तक जो है चार दोषियों को एक साथ फांसी देने का एक ही वाकया मिलता है पूरे देश में, वो है यरवदा जेल का। 27 नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को जोशी अभयंकर केस में 10 लोगों को कत्ल करने वाले चार लोगों को पुणे के यरवदा जेल में एक साथ फांसी दी गई थी। और ये दूसरा मौका होगा जबकि एक साथ चार लोगों को फांसी दी जाएगी। तो Pawan Jallad को ये काम मिलने वाला है। अब देखते हैं जैसे ही कोई अपडेट आएगा, क्योंकि तिहाड़ जेल में जो है लीवर वगैरह क्या वो आयलिंग वगैरह की जा रही है, उसे उस पर कोई यूज टू किया जा रहा है। और इधर से जो है डीजी जेल ने जो पुष्टि की है उससे ये तो लग रहा है कि अपनी तरफ से जेल प्रशासन तैयार है कि जैसे ही उन्हें ऊपर से आदेश मिलेगा, मर्सी पिटीशन टर्न डाउन होगा, खारिज होगी, उसके बाद वो जाएंगे मजिस्ट्रेट के पास, मजिस्ट्रेट से कहेंगे जो डेथ वारंट होता है, जिसको ब्लैक वारंट भी बोलते हैं, जारी करने के लिए वो जारी कराएंगे और उसके बाद उसे फांसी पर चढ़ा दिया जाएगा। तो जैसे ही कोई इसमें अपडेट मिलेगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।